नमस्कार दोस्तों, मैं हूं शेखर, आप देख रहे हैं SB Digital. इस वीडियो अंदर मैं narzo 30 ये जो बॉक्स ये पे है सुबह ये पे रिसीव हो गया। कम्युनिटी पे एक पोस्ट भी डाला था कि इसके प्राइस बहुत ही ज़्यादा रिड्यूस हो गया है, फाइव थाउजेंड रुपीज़ डिस्काउंट हुआ फ्लिपकार्ट स्मार्ट अपग्रेड प्रोग्राम के द्वारा और वन थाउजेंड रुपीज़ डिस्काउंट हुआ आईसीआईसीआई के क्रेडिट कार्ड के द्वारा। तो ये सब कुछ मिला के फाइनल प्राइस आ गया कुछ टेन थाउजेंड नाइन हंड्रेड रुपीज़ के आसपास। और ये वेरिएंट है six G B sixty four G वाला। तो फर्स्ट ये पे फ्लिपकार्ट के बॉक्स को ओपन कर लेते हैं और ये पे कोई चाकू वगैरह मैंने नहीं लाया। और ये हो गया first seal card. Oh my god, इसके अंदर नील सा बॉक्स दिया है जो देखने में बहुत ही अच्छी तरीका लग रहा है। तो ये है इसका पूरा फोन का डब्बा, कलर तो बहुत ही बढ़िया किया गया है। इसके अंदर इसका इनवॉइस भी हमें देखने को मिलता है। टोटल प्राइस ये पे आप देख सकते हैं ten thousand nine hundred two rupees. First इसके रैप को हटा लेते हैं एंड सील भी हमें एक ही देखने को मिलता है। और ये सील जो है ये चाबी से नहीं उठ रहा है, तो इसको ऐसे ही पील ऑफ कर देते हैं। तो फर्स्ट ये पे दिया है फील the power. तो देखते हैं किट बॉक्स के अंदर हमें क्या कुछ मिल जाता है। ये पे दिया है ये safety guide and quick guide और ये पे कवर भी दिया है जो ब्लैक शेड के अंदर हमें देखने को मिल रहा है। ये बहुत ही ज्यादा सॉफ्ट है। अब आता है इसका मेन चीज, फोन को ये पे बाहर निकल लेते हैं और इसके रैप के अंदर देखने में आप देख सकते हैं पीछे का डिजाइन उतना बढ़िया मुझे नहीं लगा और वो कलर भी नहीं मिला। फर्स्ट टाइम मैं बुक कर दिया था और ये कलर मिल गया। बाकी रैप को ये पे हटा लेते हैं, जो भी है जैसा है कुछ ऐसा हमें कलर देखने को मिलता है। इसको भी इसके अंदर चिपका लेते हैं। तो ये इसका पूरा कलर ये पे आप देख सकते हैं कुछ सिल्वर कलर के तरह लग रहा है और देखने में उतना बढ़िया इंटरेस्टिंग मुझे ये कलर नहीं लगा। एंड ये पे मिलता है ये थर्टी वाट का फास्ट चार्जर। इसका आउटपुट अगर मैं देखूँ तो ये पे आप देख सकते हैं five volt two ampere and five volt six ampere. And ये पे लिखा है made in India. And side में रखा गया है ये यूएसबी टाइप सी केबल। इसके नीचे सबसे लास्ट ये पे रखा गया है ये सिम इजेक्टेड टूल। तो अभी एक्सेसरीज वगैरह सब कुछ ये पे आपने देख लिया। फोन को फर्स्ट टाइम ऑन करते हैं। Next, skip, next, get started. तो अब इसका पूरा इंटरफेस ये पे लोड हो गया, देख सकते हैं कैसा हमें देखने को मिल रहा है। नेक्स्ट है एप्स एंड ब्लॉटवेयर वगैरह उतना ज़्यादा ये पे नहीं दिया है, कुछ एक्स्ट्रा एप्स ये पे मिलता है जिसको आप अनइंस्टॉल ऑब्वियसली कर सकते हैं। बाकी ओवरऑल इंटरफेस कुछ ऐसा हमें देखने को मिल जाता है। और ये इसका नोटिफिकेशन बार एंड सेटिंग्स के अंदर जाके मैं आपको दिखाता हूँ, ये है पूरा इसका settings, about section, processor Dimensity eight hundred U, sixty four G B storage, six G B RAM, Realme U I version one point zero and Android version ten. अब डिजाइन पे आप देख सकते हैं बहुत ही मिनिमलिस्टिक लग रहा है। बहुत लोगों को ये डिजाइन पसंद आ सकता है और नहीं भी आ सकता है। मुझे उतना बढ़िया नहीं लगा, बट ठीक ठाक एक मिनिमलिस्टिक डिजाइन के अंदर आता है। पूरा सिल्वर कलर के अंदर मैट रिफ्लेक्टिव लुक के साथ ये आता है। ऑब्वियसली आप भी समझ सकते हैं देखने में उतना अट्रैक्टिव नहीं लग रहा है, बट एक सिंपल लुक इसको आप कह सकते हैं। इसके साथ narzo 20 pro को अगर मैं कंपेयर करूँ तो इसका डिजाइन मुझे बहुत ही बढ़िया लगा। ये भी बहुत ही ज्यादा सिंपल है, बट वी शेप के अंदर एक अच्छे तरीके का ग्रेडियंट फिनिश इसके अंदर दिया है। तो अब इसलिए पे आप भी समझ सकते हैं narzo 20 pro का डिजाइन बेहतर है compare to narzo 30 pro. And इस दोनों फोन के बीच अगर आप स्पीड टेस्ट कंपैरिजन देखना चाहते हैं तो नीचे कमेंट करके जरूर बताना। आप पूरा फोन का ओवरव्यू मैं आपको दिखा देती हूँ। राइट साइड पे दिया है side fingerprint mount, left side पे volume up down button and SIM card slot देख लेते हैं कितना ज्यादा ये पे दिया है।
तो ये पे मिल जाता है dual SIM card slot and एक सिम को रिप्लेस करके आप एक्स्ट्रा एसडी कार्ड भी लगा सकते हैं। बटन साइड पे दिया है 3.5 headphone jack, microphone hole, type C port and speaker grill. Top section पे ये सेकेंडरी स्पीकर। बैक पे दिया है नार्जो का ब्रांडिंग डिजाइंड बाय realme. अब कैमरे की बात करूँ तो 48 एमपी के ट्रिपल कैमरा सेटअप दिया है, जहाँ पे 48 एमपी मेन है, बाकी 8 MP ultra wide and 2 MP macro. तो ऐसे कोई डेप्थ सेंसर नहीं दिया है और ये चार कैमरा देखने में लग रहा है, बट ये तीन कैमरा है विथ फ्लैश। एंड फ्रंट में दिया है 16 एमपी का सेल्फी कैमरा। तो इसका अगर आप फुल कैमरा रिव्यू देखना चाहिए तो चैनल पे ऑलरेडी आउट हो चुका है। अनबॉक्सिंग से पहले हमने कैमरा टेस्ट बना दिया, कार्ड पे कैमरा रिव्यू का वीडियो है, वैसे आप देख सकते हैं। अब डिस्प्ले की बात करूं तो 6.5 इंच का आईपीएस एलसीडी डिस्प्ले दिया है, बट रिफ्रेश रेट बहुत ही ज्यादा है, 120 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट यहाँ पे हमें देखने को मिलता है। बट एक प्रॉब्लम अगर मैं दिखाऊं तो यहाँ पे आप देख सकते हो 120 हर्ट्ज एंड 60 हर्ट्ज, कोई 90 हर्ट्ज का ऑप्शन हमें देखने को नहीं मिलता है यहाँ पे। तो ज्यादा बैटरी कंजम्पशन के लिए बहुत लोग यहाँ पे 90 हर्ट्ज का यूज करता था, बट वो यहाँ पे नहीं दिया है। बेजल की बात करूँ तो top section and left right section में बेजल बहुत ही ज्यादा कम है, बट बटम सेक्शन में बेजल स्लाइटली ज्यादा है। सो यस, इसके अंदर हमें कोई एमोलेड स्क्रीन देखने को नहीं मिलता। अब बिल्ड क्वालिटी बात करूँ तो गोरिल्ला ग्लास 3 का प्रोटेक्शन हमें स्क्रीन पे देखने को मिलता है। यस, कोई गोरिल्ला ग्लास 5 अच्छा खासा प्रोटेक्शन यहाँ पे नहीं दिया है। एंड पीछे की तरफ इस डिजाइन को लेके मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है, बट मेटल जैसे दिखने वाला, बट मेटल नहीं है। तो यस, ये कोई मेटल नहीं है, जस्ट पॉलीकार्बोनेट है। तो बिल्ड क्वालिटी उतना बढ़िया नहीं है, हैंड्स फील बहुत ही बढ़िया है, स्लाइटली स्मूथ फील यहाँ पे आ रहा है। तो ओवरऑल बिल्ड क्वालिटी आप डिसेंट बोल सकते हैं, उतना बढ़िया बिल्ड क्वालिटी यहाँ पे नहीं दिया है। हैंडसेट उतना मोटा नहीं है, तो हैंड्स फील बहुत ही बढ़िया आता है। हाथ में अगर आप पकड़ते हैं बहुत ही अच्छी तरीका फील यहाँ पे देता है। ऑब्वियसली कुछ एंगल से ये फ्लैगशिप हैंडसेट की तरह लग रहा है, प्रीमियम हैंडसेट की तरह लग रहा है, बट पीछे मेटल या प्रॉपर ग्लास ना होने की वजह से जैसा एक्सपीरियंस मैं एक्सपेक्ट कर रहा था वैसा ये पे नहीं मिला। एंड यहाँ पे जो प्रॉब्लम मुझे बार बार फेस करने को मिल रहा है, ये फिंगरप्रिंट बहुत ही जल्दी से आ जाता है इसके अंदर। अगर आप स्लाइटली इसके ऊपर हाथ रखते हैं तो बहुत ही ज्यादा गंदा फिंगरप्रिंट यहाँ पे आ जाता है। तो थोड़ा सा साफ कर लेते हैं। तो अब इसका वेट माप लेते हैं, देखते हैं इसका वेट यहाँ पे कितना आता है, 196 ग्राम। तो आप समझ सकते हो उतना ज्यादा हेवी हैंडसेट नहीं है, हाथ में पकड़ने में बहुत ही ज्यादा लाइट वेट यहाँ पे फील होता है। एंड इसके साथ अगर मैं narzo 20 pro का वेट माप के दिखाऊं तो ये पे टोटल वेट आता है 194 ग्राम, स्लाइटली और ज्यादा लाइट वेट है। अब परफॉर्मेंस की तरफ बढ़ते हैं, मीडियाटेक Dimensity 800U processor दिया है, तो ये डायमेंसिटी का बहुत ही ज्यादा पावरफुल प्रोसेसर है, 1000 प्लस की तरह उतना नहीं, बट बहुत ही अच्छा खासा पावरफुल प्रोसेसर है। एंड यूआई में दिया है realme UI 1.0। इसके साथ रैम एंड वेरिएंट की बात करूँ तो दोनों वेरिएंट में ये आता है six GB, sixty four GB and eight GB, one twenty eight GB. Storage UFS 2.1, तो ट्रांसफर स्पीड एक्सपीरियंस बहुत ही ज्यादा फास्ट होने वाला है। And L P D D R four X RAM. बाकी स्वाइप अप टचेस एनिमेशन वगैरह बहुत ही ज्यादा फास्ट ये पे आप देख सकते हैं। वन ट्वेंटी हर्ट्ज की वजह से बहुत ही ज्यादा स्मूथ एक्सपीरियंस ये पे आपको मिलने वाला है। एंड इसके साथ ही गीकबेंच स्कोर ये पे आप देख सकते हैं, single core 599 and multi core 1794। तो ओवरऑल स्कोर हमें ठीक ठाक ही देखने को मिल रहा है। अब बैटरी की बात करूँ तो नार्जो जो सीरीज है ये पर्टिकुलरली गेमर्स को टारगेट करते हैं, इसलिए एक ह्यूज बैटरी बैकअप तो ऑब्वियसली चाहिए। 5000 mAh की बैटरी इसके अंदर दिया है। उसके साथ फास्ट चार्जिंग की बात करूँ तो उतना बढ़िया फास्ट चार्जिंग हमें इसके अंदर देखने को नहीं मिलता। 30 वाट के सुपर डार्ट चार्जर इसके अंदर दिया है, जो ये पे दवा करता है 100% चार्ज ये पे कंप्लीट कर देगा ओनली 65 मिनट के अंदर। तो ओवरऑल बैटरी सेक्शन मुझे बहुत ही बढ़िया लगा। 5000 mAh बैटरी, उसके साथ फास्ट चार्जिंग के साथ बहुत ही अच्छे तरीके का कॉम्बिनेशन ये पे दिया है। बट मेरे हिसाब से स्लाइटली ज्यादा 50 वाट या 65 वाट के चार्जिंग टेक्नोलॉजी ये पे देना चाहिए था। अब साउंड की बात करूँ तो ये पे स्टीरियो स्पीकर दिया है, यानी दोनों तरफ से ही साउंड निकलने वाला है। इसके साथ ही दो सर्टिफिकेशन दिया है। फर्स्ट डॉल्बी ऑडियो का सपोर्ट मिलता है, यानी कि ओवरऑल एक्सपीरियंस आपको बहुत ही ज्यादा थ्री डी एक्सपीरियंस मिलने वाला है। तो आप भी समझ सकते हैं कि ये डॉल्बी की वजह से ओवरऑल ऑडियो एक्सपीरियंस आपको बहुत ही ज्यादा एनहांस हो जाएगा। ऊपर से हाई रेस ऑडियो सर्टिफिकेशन, तो क्लियरिटी धांसू मिलने वाला है। अब ऑब्वियसली ये पे आपको मैं साउंड सुनाने वाला हूँ कैसे हमें साउंड क्वालिटी मिलता है। वॉल्यूम 100%।
There is a place where you can run free, time does not exist. Take a chance when the road before us falls under our feet.
तो ओवरऑल साउंड एक्सपीरियंस मुझे बहुत ही बढ़िया लगा। बट एक प्रॉब्लम की बात बताऊं तो ये पे एक तरफ से साउंड ज्यादा मिलता है, यानी कि परसेंटेज के हिसाब से देखूं तो बैलेंस क्वालिटी का साउंड नहीं मिलता, या से साउंड स्लाइटली ज्यादा मिलता है या से कम मिलता है। बट इसके कंपैरिजन में मैं आपको Realme X7 Pro दिखाऊं तो ये पे बैलेंस क्वालिटी का साउंड मिलता है, यानी कि वॉल्यूम ये पे 50%, ये पे भी लाउडनेस 50%, लाउडनेस ये पे बैलेंस क्वालिटी का दिया है। बट ये पे मैं इक्वल नहीं मिलता, ये पे स्लाइटली ज्यादा साउंड, ये पे कम साउंड। अब कनेक्टिविटी की बात करूँ तो कनेक्टिविटी में दिया है बहुत सारे फीचर। डुअल 5G सपोर्ट करता है, यानी कि दोनों सिम आप 5G लगा सकते हैं, बट हमारे एरिया में ही अवेलेबल नहीं है तो हम क्या कर सकते हैं। बाकी ब्लूटूथ वर्जन 5.1, वाईफाई कॉलिंग, हमें सब कुछ कनेक्टिविटी यहाँ पे मिलता है। अभी इसका शेयर वैल्यू मैं आपको दिखाता हूँ कितना हमें देखने को मिलता है। तो आपको शायद है क्या मैं इसको रिकमेंड करता हूँ? जी मैं इसको रिकमेंड करता हूँ। मिनिमल डिजाइन, ठीक ठाक बिल्ड क्वालिटी के साथ 5000 mAh battery, 48 MP camera and Dimensity 800U processor के साथ आ रहा है। प्रोसेसर बहुत ही ज्यादा पावरफुल है, उसके साथ बैटरी भी बेस्ट है। तो गेमिंग के लिए ऑब्वियसली ये एक परफेक्ट स्मार्टफोन है। बट ऑब्वियसली इसका कैमरा टेस्ट भी देख लेना कैसा हुआ है। कार्ड पे क्लिक करके आपको वीडियो लिंक मिल जाएगा। एंड इसका अगर आप किसी और स्मार्टफोन के साथ कंपेरिजन देखना चाहते हैं, Realme Narzo 20 Pro, Narzo 20 या Realme X7 के साथ इसका स्पीड टेस्ट कंपेरिजन देखना चाहते हैं तो नीचे कॉमेंट करके जरूर बताना। तो ये मैं इसको रिकमेंड करता हूँ, अगर आप इसको खरीदना चाहते हैं आप इसको खरीद सकते हैं। तो इस वीडियो को देखने के लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद। अच्छा लगता है इस वीडियो को दिल खोल के एक बड़ा सा लाइक और ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो देखने के लिए सब्सक्राइब कर दीजिए मेरे चैनल SB digital को। और मैं आपके वैशाख मिलता हूँ नेक्स्ट और एक जबरदस्त वीडियो में, तब तक के लिए बाय।